नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल MjTech में। मैं हूं आपका होस्ट सुरेंद्र। दोस्तों, अगर आप एक वेब डेवलपर हैं और अपनी वेबसाइट के लिए images यूज़ कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी images का जो फाइल साइज है वो छोटा होना चाहिए। कई बार आप इमेज क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं चाहते, जिसके चलते आप अपनी वेबसाइट पर ऐसी images अपलोड कर देते हैं जिसका फाइल साइज बड़ा होता है, और ऐसे में जब कोई आपकी वेबसाइट को विजिट करता है तो वह जल्दी लोड नहीं होती। आज की इस वीडियो में मैं आपको image compressor websites के बारे में बताऊंगा, जहां पर आप अपनी images को Compress कर सकते हैं। पहली image compressor वेबसाइट जहां पर आप अपनी images को Compress कर सकते हैं उसका नाम है hnet.com। तो आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है। इस वेबसाइट पर आप अपनी JPG files और PNG files को Compress कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप 20 PNG images को Compress कर सकते हैं जिनका साइज 50 MB पर फाइल होगा। तो यहाँ से आपको अपनी images को अपलोड करना है। तो जैसे ही आपकी यहाँ पर फाइल अपलोड हो जाएगी, आपको दो प्रकार के जो कंप्रेशन मिलेंगे यहाँ पे, लोसी और लॉसलेस। लोसी कंप्रेशन में क्या होगा कि आपकी जो इमेज फाइल होगी उसका कुछ डाटा डिलीट किया जाएगा आपकी इमेज फाइल का साइज रिड्यूस करने के लिए। बट जो लॉसलेस है उसमें जो आपकी क्वालिटी है वो सेम ही रहेगी, बट आपकी जो इमेज फाइल है उसका जो साइज है वो रिड्यूस किया जाएगा। तो इनमें से किसी एक कंप्रेशन टाइप को आपको चूज करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर Compress नाउ पे क्लिक करना है। तो आपकी जो इमेज फाइल है उसका जो साइज है वो रिड्यूस हो रहा है। तो इसके बाद आप अपनी यहाँ से नीचे फाइल को व्यू भी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। दूसरी वेबसाइट जहां पर आप अपनी images को Compress कर सकते हैं उसका नाम है I love I M G dot com. तो यहाँ पर आप अपनी JPG, PNG, SVG और JIF files को Compress कर सकते हैं। तो यहाँ से हम अपनी इमेज को सिलेक्ट करेंगे। तो राइट साइड में आपको यहाँ पर प्लस का आइकॉन दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आप होवर करेंगे तो आप देख सकते हैं आप यहाँ पर मल्टीपल images को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी images को अपने कंप्यूटर से भी अपलोड कर सकते हैं, गूगल ड्राइव से भी अपलोड कर सकते हैं और ड्रॉप बॉक्स से भी अपलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आपकी जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगी तो यहाँ पर आपको राइट बॉटम कॉर्नर से Compress images पर क्लिक करना है। तो इसके बाद आपकी जो images है Compress होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके बाद आप देख सकते हैं हमारी जो इमेज का फाइल साइज है वो रिड्यूस हो चुका है, जो कि 68% स्मॉलर साइज है। तो इसके बाद आप अपनी इमेज को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अपनी गूगल ड्राइव पर इसको सेव करना चाहते हैं वहां पर कर सकते हैं। अगर आप ड्रॉप बॉक्स में सेव करना चाहते हैं तो वहां पर भी सेव इसको कर सकते हैं। तीसरी वेबसाइट जहां पर हम अपनी images को Compress कर सकते हैं उसका नाम है फ्री कन्वर्ट डॉट कॉम। तो यहाँ से हम अपनी जो इमेज को सिलेक्ट करेंगे, डिवाइस से भी सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि LAPTOP, कंप्यूटर, ड्रॉप बॉक्स से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, गूगल ड्राइव से भी। अगर आपके पास इसका कोई इमेज का लिंक है तो उसको कॉपी करके आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो मैं अपने डिवाइस से चूज करूंगा। तो मेरी इमेज यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। तो जैसे ही आपकी इमेज अपलोड हो जाएगी, Compress JPG अब बटन पर आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आपकी जो इमेज अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके बाद आप देख पाएंगे कि जो मेरी इमेज का जो फाइल साइज है वो रिड्यूस हो चुका है। तो नेक्स्ट वेबसाइट जहां से आप अपनी images को Compress कर सकते हैं उसका नाम है वेबसाइट प्लेनेट dot com. तो यहाँ से आपको अपनी फाइल्स को अपलोड करना है। तो यहाँ से मैं अपनी इमेज को सिलेक्ट करूंगा। फाइल अपलोड करने से पहले आपको एडिशनल सेटिंग्स में जाकर जो आपका कंप्रेशन मोड है उसको सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको तीन प्रकार के कंप्रेशन मोड मिलेंगे। हाई कंप्रेशन मोड में आपकी जो फाइल का साइज है वो तो रिड्यूस हो जाएगा, तो बट्स में images में कुछ डिस्टोर्शन आ जाएगी। मीडियम में कंप्रेशन भी होगा और आपकी जो इमेज का स्टैंडर्ड वो भी मेंटेन रखा जाएगा। लो में आपको मिनिमम कंप्रेशन मिलेगा, बट आपकी जो इमेज क्वालिटी है उससे कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। तो यहाँ से आपको इनको सिलेक्ट करना है, इनमें से किसी एक को। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर मीडियम को सिलेक्ट किया है तो मेरी जो इमेज का साइज़ है वो 16% तक रिड्यूस हो चुका है। मीन्स कि मेरी जो पहले फाइल 138.5 KB की थी वो जस्ट अभी 115.4 KB की रह गई है। इसके बाद आप अपनी इमेज को यहाँ पर ड्रॉप बॉक्स या गूगल ड्राइव में भी सेव कर सकते हैं और अगर चाहें तो यहाँ से अपने कंप्यूटर पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वेबसाइट जहाँ से आप अपनी images को Compress कर सकते हैं उसका नाम है compress J P G dot net. तो यहाँ पर आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है ब्राउजर में। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी फाइल्स को चूज करना है। तो इस वेबसाइट पर आप कई प्रकार की जो images है उनको Compress कर सकते हैं, जैसे कि J P G, J P G, P N G। तो इमेज को अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे कंप्रेशन क्वालिटी का स्लाइडर दिखाई देगा। तो जितने भी आपको क्वालिटी चाहिए, तो जैसे आप इसको लेफ्ट और साइड में स्लाइड करेंगे तो नीचे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे रिजल्ट आपकी इमेज का दिखाई देगा। आपको यहाँ जो आपका ओरिजिनल साइज है वो भी दिखाई देगा। तो परसेंटेज के हिसाब से आपका जो फाइल साइज है कितना रिड्यूस हुआ है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो अगर आपको क्वालिटी आपकी मेंटेन चाहिए आपकी इमेज की तो आपको स्लाइडर को राइट साइड में यहाँ पर मूव करना है। अगर आपको अपनी क्वालिटी और image size को दोनों को मेंटेन रखना है तो आपको इसको लेफ्ट और राइट के बीच में रखना है। तो जैसे कि मैं इसको 54 पर रख रहा हूं तो मेरी इमेज 135 पॉइंट समथिंग के बी था, जो कि अब 16 के बी जो रिड्यूस हो चुका है और 119.4 के बी का रह चुका है। तो इसके बाद आपने अपनी फाइल तो इसके बाद आप अपनी फाइल को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जिसमें आपने जाना कि आप अपनी images को कैसे Compress कर सकते हैं बेस्ट क्वालिटी के लिए। वीडियो के नीचे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा और हाँ, चैनल पर दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल की न्यू नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहे। Thanks for watching this video again.